और कैसे हमें सवर्ण वर्ण को पहचानना चाहिए या उसकी पहचान कैसे करें, इन्हीं की व्याख्या इन सूत्रों में की गई है। तो इस सूत्र का जो है तुल्यास प्रयत्नम सवर्णम, तो तुल्यास प्रयत्नम प्रथमांत पद है और सवर्णम भी प्रथमांत पद है। तो द्वि पदम इदम सूत्रम, इस सूत्र में दो पद है। और यह जो सूत्र है प्रथम अध्याय का पहले पाद का नौवां सूत्र है। तो जितनी संज्ञाएं दी गई हैं, जितनी संज्ञाएं दी गई हैं वह आपको प्रथम पाद में मिलेंगी। जितनी संज्ञाएं दी गई हैं वह प्रथम अध्याय के प्रथम पाद में कही गई हैं। तो यहाँ पर जो बताया जाएगा कि सवर्ण संज्ञा किसकी हो या उसके सवर्ण संज्ञा करने का नियम क्या है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। नीचे वृत्ति लिखी गई है, तालवादि <clears throat> माने तालुआदि स्थानम माने तालु आदि का जो उच्चारण स्थान है, आभ्यंतर और जो अभ्यंतर प्रयत्न होता है वर्णों का, अभ्यंतर प्रयत्न च, यहाँ पर और का बोध हो जाएगा, और इत एतत् द्वयम माने ये जो दो तालु और अभ्यंतर प्रयत्न है, इन्हीं दोनों से हमें वर्णों की सवर्ण संज्ञा करनी चाहिए। किसी भी अगर हम वर्ण की संज्ञा करेंगे, सवर्ण संज्ञा, तो सबसे पहले उसका उच्चारण स्थान देखेंगे और उसके बाद हम अभ्यंतर प्रयत्न देखेंगे। तो अभ्यंतर प्रयत्न एक होता है हमारा बाह्य प्रयत्न, इसकी चर्चा आगे होगी, लेकिन यहाँ पर जाने रहिए। बाह्य प्रयत्न अभ्यान सवर्ण संज्ञा करने के लिए हम अभ्यंतर प्रयत्न करते हैं, अभ्यंतर प्रयत्न और उच्चारण स्थान को देखते हैं। लेकिन किसी वर्ण के स्थान पर यदि कोई नया वर्ण आदेश करते हैं, वहाँ पर हम बाह्य प्रयत्न को देखते हैं। वहाँ पर हम किसको देखते हैं? बाह्य प्रयत्न के हिसाब से हम उस वर्ण का आदेश करते हैं। <clears throat> तो अब यहाँ पर आ जाइए कि तालु आदि स्थान, जो तालु आदि माने कंठ, तालु, मूर्धा, दंत स्थान माने जो उच्चारण स्थान और अभ्यंतर प्रयत्न, इन दोनों को देखकर हम वर्णों की क्या करते हैं? सवर्ण संज्ञा स्यात्, उनकी क्या होवे? सवर्ण संज्ञा होवे। एक वर्ण लेते हैं और वह हमारा वर्ण है क, वह वर्ण क्या है? क। और एक वर्ण लेते हैं और वह हमारा वर्ण है घ।
क जो है यह कंठ से उच्चरित होता है, क वर्ण जो है कंठ से उच्चरित हो रहा है, और घ वर्ण भी जो है यह भी कंठ से उच्चरित हो रहा है। घ वर्ण भी क्या है, कंठ से उच्चरित हो रहा है। और इन दोनों का जो अभ्यंतर प्रयत्न है वह स्पृष्ट है, वह क्या है, स्पृष्ट है। तो हम क और घ कह सकते हैं कि यह दोनों आपस में सवर्ण संज्ञा अर्थात सवर्णी है, अर्थात दोनों एक ही वर्ण के हैं। तो सवर्ण संज्ञा का अर्थ होता है कि जिसकी एक समान जाति हो, एक समान उच्चारण स्थान हो, तो ऐसे वर्ण को हम क्या करते हैं, सवर्ण संज्ञा करते हैं। तो क कंठ से उच्चरित हो रहा था, घ भी कंठ से उच्चरित हो रहा था, तो क का अभ्यंतर प्रयत्न स्पृष्ट था, घ का अभ्यंतर प्रयत्न स्पृष्ट था, अतः यह दोनों वर्ण क्या हो गए, सवर्णी हो गए। एक और दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, और दूसरा एग्जाम्पल हमारा है, यही क वर्ण लेते हैं और दूसरा हम च वर्ण ले लेते हैं, दूसरा हम च वर्ण ले लेते हैं। इसका उच्चारण स्थान कंठ है और इसका उच्चारण स्थान तालु है, लेकिन दोनों का जो है अभ्यंतर प्रयत्न स्पृष्ट ही है। दोनों का अभ्यंतर प्रयत्न क्या है, स्पृष्ट ही है। अब यहाँ सोचने वाली बात है, अभ्यंतर प्रयत्न तो मिला, लेकिन जो उनका उच्चारण स्थान, बर्थ प्लेस, जन्म स्थान, जो यह उनका उच्चारण स्थान दूसरे शब्दों में बर्थ प्लेस कहें, दूसरे और शब्दों में चाहें तो जन्म स्थान, तो जो यह उच्चारण स्थान है, क का कंठ है, च का तालु है, क का कंठ है, च का तालु है, तो यहाँ पर विषमता होने के कारण इनका आपस में कभी भी जो है क्या सवर्ण संज्ञा नहीं होगा, अर्थात ये आपस में कभी भी सवर्णी नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पर जो स्थिति है, क ख ग घ ङ, यह वर्ण क्या है, सवर्णी होंगे। यह वर्ण क्या कहलाएंगे, सवर्णी कहलाएंगे। क से कंठ का बोध हुआ, क ख ग घ ङ, यह सवर्णी है, जो पांचों अक्ष वर्ण है सवर्णी है, क्योंकि यह जो उच्चारण स्थान हमने कहा ना, तालुआदि, पहले उच्चारण स्थान को देखा जाता है, उसके बाद आभ्यंतर प्रयत्न को देखकर हम वर्णों की सवर्ण संज्ञा करते हैं। तो यह चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि क ख, जैसे च वर्ग है तो च छ ज झ य, ये आपस में सवर्णी है, अर्थात इनका वह उच्चारण स्थान और अभ्यंतर प्रयत्न एक है। जिन वर्णों का उच्चारण स्थान एक हो, अभ्यंतर प्रयत्न एक अलग अलग हो, तब भी वह सवर्णी संज्ञा नहीं कहलाएंगे। और जिन वर्णों का अभ्यंतर प्रयत्न एक हो, समान हो, लेकिन उच्चारण स्थान अलग अलग हो, उन वर्णों की भी जो है आपस में सवर्ण संज्ञा नहीं होगी। सवर्ण संज्ञा करने के लिए हमें जो है उच्चारण स्थान भी एक चाहिए और अभ्यंतर प्रयत्न भी एक चाहिए, तभी हम उन वर्णों की आपस में सवर्ण संज्ञा करेंगे। तो यह सूत्र केवल यही बताया कि तुल्यास प्रयत्नम सवर्णम, तुल्य तुल्यास प्रयत्नम माने जो हम लोग प्रयास करते हैं, तुलना करते हैं, तो तुल्वादि स्थानम तालु आदि, तुल्यास प्रयत्नम तालु आदि स्थान जो उच्चारण स्थान है उनके अभ्यंतर प्रयत्न को मिलाकर हम क्या करते हैं, वर्णों की आपस में सवर्ण संज्ञा स्यात्, उनकी हम आपस में सवर्ण संज्ञा करते हैं, सवर्ण संज्ञा स्यात्। तो इसके बाद पाणिनि महोदय ने <clears throat> आगे स्थानों की चर्चा की, लेकिन उसके पहले एक वार्तिककार है कात्यायन, एक वार्तिककार है कात्यायन। इसके बाद उन्होंने एक सूत्र लिखा और वह हमारा सूत्र वार्तिक लिखा, रील री वर्णयोर मिथ सावर्ण्यम।
तो कात्यायन महोदय ने एक वार्तिक लिखा, क्योंकि जब नियम कहीं पर अनियम होते थे या कुछ बातें पाणिनि महोदय से छूट जाती थी या महर्षि पाणिनि से छूट जाती थी, तो कात्यायन ऋषि वह आकर क्या किए, इन पाणिनि के सूत्रों में जहाँ जहाँ उन्होंने आवश्यकता समझा उन्होंने सुधार किया, जो बातें छूट गई थी उन्होंने वार्तिक के माध्यम से कात्यायन महोदय ने क्या किया, उन उन स्थानों पर उन्होंने वार्तिक लिखी।
वाच्यम।
तो यहाँ पर एक उन्होंने वार्तिक लिखा कात्यायन ने <clears throat> कि रील री वर्णयोर मिथ सावर्ण्यम वाच्यम। जो री और री कौन कौन से वर्ण है, री और ली वर्ण आपस में सवर्ण संज्ञा वाच्यम माने कहना चाहिए। रील री वर्णों की आपस में सवर्ण संज्ञा कहनी चाहिए, अर्थात रील री वर्ण आपस में सवर्णी है ऐसा कहना चाहिए। जबकि इनका जो है उच्चारण स्थान अलग अलग है। उच्चारण स्थान क्या है, री टू रसाणम मूर्धा से इनका वर्ण हो गया मूर्धा और इनका था दंत। लेकिन फिर भी जो है कात्यायन महोदय ने कहा या कात्यायन ऋषि ने कहा कि जो री और री है इनके जो वो है क्या कहते हैं आभ्यंतर प्रयत्न वह तो समान है, लेकिन जो यह उच्चारण स्थान अलग अलग है उनके बावजूद भी कात्यायन ने कहा कि हमें री और री को सवर्ण संज्ञा कहना चाहिए या कहनी चाहिए। तो री री वर्ण आपस में सवर्ण संज्ञा है। तो री के अठारह भेद होते हैं, री के अठारह भेद होते हैं और री के बारह भेद होते हैं। इनको जोड़ेंगे तो री वर्ण के ही क्या हो जाएंगे, तीस भेद हो जाएंगे। री वर्ण के क्या हो जाएंगे, तीस भेद हो जाएंगे। और इस सूत्र का एक प्रयोजन था, इस सूत्र का प्रयोजन था
कि तवल्लकार आदि शब्दों की सिद्धि के लिए यह सूत्र लिखा गया। तवल्लकार है आदि शब्दों की सिद्धि के लिए यह सूत्र लिखा गया। तो जब इसकी चर्चा आएगी वहां पर हम उसकी चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर एक जानने वाली बात है, री के अट्ठारह भेद हमने बताया था, अ, ई, उ और री, इन वर्णों के अट्ठारह अट्ठारह भेद होते हैं, क्योंकि ये जो भेद बताए गए ये ह्रस्व भी होते हैं, प्लुत भी होते हैं, दीर्घ भी होते हैं। लेकिन री वर्ण जो है दीर्घ नहीं होता, इसलिए इसके बारह भेद होते हैं। अट्ठारह और बारह को मिला देंगे तो तीस हो जाएंगे। तो कहीं कहीं जो है एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि री वर्ण के भेद हैं, तो वहाँ पर न अट्ठारह मिला न बारह मिला, तीस मिला, और आप अट्ठारह और बारह याद करके गए हो या री के भेद अट्ठारह, आप कहोगे कि ये पूरा ऑप्शन ही गलत है। नहीं, अट्ठारह और बारह मिलाकर क्या होंगे, तीस। तो यह जो है री और री वर्ण क्या है, सवर्ण संज्ञा होने के कारण हमें हमेशा जो है री इस रूप में ही दिखाई पड़ता है। अब दूसरा चीज है कि जब यह अट्ठारह बारह तीस हो गए तो कहीं कहीं पर तीस भी मिलेगा, कहीं कहीं पर अट्ठारह भी मिलेगा। तो उस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए, तो उस स्थिति में सर्वप्रथम हमें अट्ठारह पर ट्रिक करना चाहिए। तीस ऑप्शन है, लेकिन सर्वप्रथम जो री का भेद है वो अट्ठारह, वह तो री को मिलाकर तीस हुआ है ना। तो ऐसे अगर प्रश्न मिल जाए तो सर्वप्रथम हमें मूल बातों पर आकर अट्ठारह पर ट्रिक करना चाहिए। तो यह सवर्ण संज्ञा से संबंधित वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। और यदि इस चैनल पर प्रथम बार है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और जो चीज़ें ना समझ में आई हों हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं, हम आगे के टॉपिकों में उसकी चर्चा करेंगे। तो बस आज के लिए इतना ही। नमः संस्कृताय, शुभ संध्या, शुभ रात्रि।